Hello friends, welcome to Riya cooking classes. My name is Rohini. Friends, आज हम बनाएंगे photo print cake with kulfi faluda flavour. चलिए तो ये केक बनाना स्टार्ट करते हैं। इस केक के लिए यहाँ पे मैंने लिया है homemade style vanilla cake sponge. ये एगलेस है, इसे मैंने दही का यूज़ करके बनाया है। इसका रेसिपी मैंने डाला हुआ है, आप चेक कर सकते हो। केक स्पॉन्ज के ऊपर का जो पार्ट है उसे थोड़ा सा ऐसे लेवल करना है। मेरे लास्ट वीडियो में मैंने ये जो स्पॉन्ज है वो धागे से कट करके दिखाया था, आज मैं इसे नाइफ से कट कर रही हूँ। इसी तरह ये पहला लेयर मैंने कट कर दिया है। आप देख सकते हो ये दही से बनाए हुए स्पॉन्ज में कितना मस्त जाली आया है। इसी तरह हमें सारे लेयर्स कट करने हैं। इसी तरह केक के सारे लेयर्स मैं कट करके लेती हूँ। ये मेरे पास एक है फ़ोटो शीट और एक है वेफल शीट। इन दोनों में क्या फ़र्क है ये मैं आज आपको बताती हूँ। यह है वेफल शीट, ये एडिबल है। वेफल शीट जो है अलग-अलग डिज़ाइन में, अलग-अलग कलर्स में मार्केट में अवेलेबल है। ये आपको केक मटेरियल के शॉप में इजी मिल जाएगी। ये ऑनलाइन भी मिलती है। इसे हम घर में एक से डेढ़ महीने तक रूम टेम्परेचर पे स्टोर कर सकते हैं। इसे हमें फ्रिज में नहीं रखना है। इस वेफल शीट का यूज़ करके भी मैं आपको आगे केक बना के दिखाऊंगी। यह है photo Cake के लिए लगने वाली शुगर प्रिंट शीट। केक का सामान जहाँ मिलता है उनके पास हमें ये प्रिंट मिलती है। हमें जो भी फ़ोटो चाहिए हमें उन्हें बोलना पड़ता है। उनके पास एक अलग प्रिंटर होता है, उससे वो निकाल के देते हैं। इस शुगर प्रिंट को केयरफुली हैंडल करना होता है। इसे हम ज़्यादा दिन तक घर में नहीं स्टोर कर सकते हैं। जब भी हमें केक बनाना है उसके एक दिन या ज़्यादा से ज़्यादा चार दिन पहले हम इसे घर में लाके रख सकते हैं। अगर पहले से ही हमने ये शीट घर में लाके रखी है तो इसे ड्राई प्लेस पे रखना है, फ्रिज में नहीं रखना है। इसको क्रैक आने के चांसेस होते हैं। फ़ोटो प्रिंट शीट जो है वो ख़रीदने के बाद घर में लाते समय गाड़ी के डिक्की में वगैरह नहीं रखना है, तो गर्मी के वजह से भी ये ख़राब हो सकती है। इसे गीला हाथ भी नहीं लगना चाहिए। तो फ्रेंड्स, इस फ़ोटो प्रिंट के बारे में मैंने आपको बहुत सारे टिप्स बताए हैं। ये टिप्स फॉलो करके आप ये केक ज़रूर ट्राई कीजिए। चलिए तो अब हम केक को आइसिंग करना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने व्हिप क्रीम फेंट के रेडी किया है और केक बोर्ड भी लिया है। इस केक के लिए यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ होममेड ब्रांड का कुल्फ़ी फालूदा सिरप। अब हम केक के अंदर का फिलिंग रेडी करेंगे। उसके लिए यहाँ पे व्हिपिंग क्रीम के अंदर मैंने एक से डेढ़ टेबल स्पून इतना कुल्फ़ी फालूदा जो सिरप है वो ऐड किया है। इसे अच्छे से मिक्स करना है और ये हमारा फिलिंग रेडी है। केक का जो सबसे ऊपर वाला पार्ट है उसे मैं केक बोर्ड पे रख रही हूँ।
फ्रेंड्स, केक को शुगर सिरप से सोक करना है या सिंपल वाटर से सोक करना है, ये आप जो केक स्पॉन्ज यूज़ कर रहे हो उसके ऊपर डिपेंड है। केक स्पॉन्ज मीठे में कम है तो आप शुगर सिरप का यूज़ कीजिए और केक स्पॉन्ज अगर मीठा है तो आप सिंपल वाटर का यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे इस लेयर को मैं सिंपल वाटर से सोक कर रही हूँ। पहले मैं अच्छे से इसको सोक करना है। उसके बाद हमने जो फिलिंग रेडी करके रखा था उसे डालना है। अब एक पैलेट नाइफ से हमें इस क्रीम को केक के लेयर के ऊपर ऐसे स्प्रेड करना है। क्रीम को मैंने अच्छे से स्प्रेड कर दिया है। इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा कुल्फ़ी फालूदा जो सिरप है वो डाला है। इसे भी ऐसे अच्छी तरीके से लेयर पे स्प्रेड करना है। उसके बाद केक का दूसरा लेयर रखना है, उसे भी पानी से अच्छे से सोक करना है। फिर से फिलिंग का जो क्रीम है वो डालना है। इस क्रीम को पैलेट नाइफ से अच्छे से स्प्रेड करना है। उसके बाद हमें केक के साइड में भी जो गैप्स है वो क्रीम से फिल करने हैं। फिर से इस लेयर के ऊपर थोड़ा सा कुल्फ़ी फालूदा सिरप डाल के स्पैचुला से ऐसे स्प्रेड करना है। मैंने फर्स्ट लेयर में जो प्रोसीजर दिखाई है वही हमें रिपीट करके सारे लेयर्स ऐसे रेडी करने हैं। साइड से भी हमें गैप्स जो है वो अच्छे से फिल करने हैं क्रीम का यूज़ करके। अब केक स्पॉन्ज का सबसे लास्ट वाला जो लेयर था उसे मैं केक के सबसे ऊपर रख रही हूँ। इसका बटर पेपर निकालना है, इसे थोड़ा सा सोक करना है। अब केक को प्लेन क्रीम का थोड़ा सा लेयर लगा के केक को हमें कवर करना है। इस केक को मैं क्रीम से पतला लेयर लगा रही हूँ क्योंकि इसे मुझे साइड से पूरा क्रीम से ही डिज़ाइन करना है। साइड से भी मैंने केक को थोड़ा सा क्रीम लगा के कवर किया है। अब स्क्रैपर का यूज़ करके क्रीम को थोड़ा सा लेवल करना है और ऊपर का जो एक्स्ट्रा क्रीम है उसे जस्ट हमें अंदर पुश करना है। अब इस केक को मैंने क्रीम से कवर कर दिया है। अब इसे मैं पाँच से दस मिनट के लिए फ्रिज में रखती हूँ और बाद में आपको आगे का प्रोसीजर बताती हूँ। ये फ़ोटो प्रिंट शीट जो है ऐसे प्लास्टिक में डाल के देते हैं। इसे हमें टीन के साइज़ इतना कट करना है। फ़ोटो के बाहर आधा इंच एक्स्ट्रा छोड़ के मैं इसे कट कर रही हूँ। केक के साइड में मैं ब्राउन कलर से वुडन टेक्सचर देने वाली हूँ। केक के साइड में आप जिस भी कलर से डिज़ाइन बनाओगे उस कलर के क्रीम का एक लेयर आप साइड में लगाइए। उससे क्या होता है, अगर डिज़ाइन में कुछ भी गैप रह गई हो तो उठ के नहीं दिखती है। केक के साइड में मैं ब्राउन कलर से डिज़ाइन बनाने वाली हूँ। यहाँ पे ये मैंने कलर मिस्ट कंपनी का ब्राउन कलर लिया है, उसको मैंने क्रीम में डाला है। अब इसे अच्छे से क्रीम में मिक्स करना है।
और इस क्रीम का एक पतला लेयर मैं केक के पूरे साइड में लगा रही हूँ। अब क्रीम को स्क्रैपर से लेवल करना है और ऊपर का जो एक्स्ट्रा क्रीम है उसे पैलेट नाइफ से जस्ट हल्के हाथ से अंदर पुश करना है। अब हम इसके ऊपर फ़ोटो प्रिंट लगाएंगे। फ़ोटो प्रिंट के पीछे ऐसा प्लास्टिक होता है, उसे निकालना है और हल्के हाथ से ये फ़ोटो प्रिंट हमें केक के ऊपर ऐसे रखनी है। ये फ़ोटो शीट मैंने लगा दी है। इसके ऊपर अब हमें लगाना है न्यूट्रल जेल। मेरे पास ये ब्लॉसम कंपनी का न्यूट्रल जेल है, वो एक चम्मच इतना मैंने एक बाउल में लिया है। आप इसे फिंगर से भी फ़ोटो प्रिंट के ऊपर लगा सकते हो। अब छोटी पैलेट नाइफ की मदद से ये जो न्यूट्रल जेल है इसे मैं ये शुगर प्रिंट के ऊपर स्प्रेड करती हूँ। न्यूट्रल जेल को एकदम हल्के हाथ से ये शीट के ऊपर स्प्रेड करना है। फ़ोटो प्रिंट के ऊपर न्यूट्रल जेल लगाने से इसे अच्छी शाइन आती है और फ्रिज में रखने के बाद इसके ऊपर क्रैक्स भी नहीं आते। अब केक के साइड में मैं वुडन का टेक्सचर देने वाली हूँ। उसके लिए यहाँ पे मैंने 55026 इस नंबर का ये नोज़ल लिया है। फ्रेंड्स, नोज़ल खरीदते समय अगर ये नंबर नहीं है और ये डिज़ाइन है तो आप ये ले सकते हो, क्योंकि नंबर से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। अब इस पाइपिंग बैग के अंदर मैं थोड़ा सा ब्राउन कलर ऐड कर रही हूँ। अगर हमें डार्क कलर लाना है तो क्रीम में हमने पूरी बॉटल भी डाल दी तो डार्क कलर नहीं आएगा। डार्क कलर के लिए आपको अलग से डार्क शेड खरीदने पड़ते हैं, या फिर आप मैंने जो ये टेक्निक दिखाया है वो यूज़ कर सकते हो। पाइपिंग बैग के अंदर मैंने ब्राउन कलर डाल दिया है, उसके अंदर अब मैं ये क्रीम फिल कर रही हूँ। अब हमें नीचे से स्टार्ट करना है और इस तरह हमें ये लाइंस बनाने हैं। इसी तरह ये सेम डिज़ाइन पूरे राउंड में बना के हमें कंप्लीट करनी है। तो पूरे केक के राउंड में मैंने ये वुडन का डिज़ाइन बनाया है। केक के ऊपर से मैं ग्रास का डिज़ाइन बनाने वाली हूँ, इसलिए मैंने मैजिक का ये रेडिएंट ग्रीन ये जेल कलर लिया है। उसके दो तीन ड्रॉप मैंने ये क्रीम में ऐड कर दिए हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स करना है।
अब हमें लेना है ग्रास नोज़ल, उसे पाइपिंग बैग के अंदर डाल के रेडी करना है। पाइपिंग बैग के अंदर मैंने कलर मिस्ट का पी ग्रीन कलर डाल के उसे स्प्रेड करके लिया है। उसके अंदर मैं अभी ये जो रेडियंट ग्रीन कलर डाल के जो क्रीम रेडी की थी वो डाल रही हूँ। अब इस पाइपिंग बैग को हमें स्ट्रेट पकड़ना है। पाइपिंग बैग को प्रेस करना है और जस्ट हाथ को ऐसे उठाना है। इसी तरह केक के पूरे राउंड में मैं ये ग्रास का डिज़ाइन बनाती हूँ। केक के ऊपर मैंने पूरा ये ग्रास का बॉर्डर बना दिया है। केक के नीचे के साइड में भी ऐसे ग्रास का डिज़ाइन मैं बना रही हूँ। केक के पूरे राउंड में मैंने ये ग्रास का डिज़ाइन बना दिया है। आप देख सकते हो कितना सुंदर लग रहा है। अब केक के ऊपर के साइड में मैं ये ग्रास का और एक बॉर्डर बना रही हूँ। अब मैं इस ग्रास के अंदर छोटे-छोटे फ्लावर्स बनाने वाली हूँ। उसके लिए यहाँ पे मैंने नूर सेवन नंबर का नोज़ल लिया है। यहाँ पे ये मैंने क्रीम के अंदर मैजिक का एक येलो ये जेल कलर ऐड करके क्रीम रेडी करके ली है। और इस पाइपिंग बैग के अंदर मैं डाल रही हूँ कलर मिस्ट का ऑरेंज कलर। इसे थोड़ा सा स्प्रेड करना है। और इसके अंदर अब हमें हमने जो एक येलो कलर डाल के क्रीम रेडी करके ली है वो डालनी है। और इससे हमें ये ग्रास के अंदर ऐसे छोटे-छोटे फ्लावर्स बनाने हैं। उसी तरह सेम फ्लावर्स मैं यहाँ नीचे भी ग्रास में बना रही हूँ। इसी तरह पूरे ग्रास में मैंने ये छोटे-छोटे फ्लावर्स बना दिए हैं। यहाँ पे ये मैंने नूर ट्वेंटी नंबर का नोज़ल लिया है। इसे पाइपिंग बैग में डाल के रेडी करना है। अब पाइपिंग बैग के अंदर मैं डाल रही हूँ कलर मिस्ट का पर्पल कलर। यही सेम कलर डाल के मैंने थोड़ा सा क्रीम रेडी करके रखा है। कलर को पाइपिंग बैग में डाल के थोड़ा सा इसे स्प्रेड करना है। वही सेम कलर मैंने क्रीम में भी डाल के क्रीम रेडी करके रखी थी, वो अब मैं इस पाइपिंग बैग में डाल रही हूँ। अब इससे मैं ये ग्रास के बीच में छोटे-छोटे ऐसे डॉट्स लगा रही हूँ। आप देख सकते हो ये कलर कॉम्बिनेशन कितना मस्त दिख रहा है। नीचे भी मैं ग्रास के अंदर ये छोटे-छोटे पर्पल कलर के डॉट्स लगा रही हूँ। देखिए इससे पर्पल कलर के छोटे-छोटे फ्लावर्स का इफेक्ट आ रहा है।
तो फ्रेंड्स, ये हमारा photo print cake with kulfi faluda flavour एकदम रेडी है। आप देख सकते हो ये केक कितना सुंदर लग रहा है, इसे काटने का भी मन नहीं कर रहा है। तो फ्रेंड्स, मेरा ये आज का केक आपको कैसे लगा ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और आगे भी मैं आपके लिए अलग-अलग केक के डिज़ाइंस और फ्लेवर्स लेके आऊँगी। तो आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय, थैंक यू.